स्वागत है दोस्तों आप सभी को Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Redmi Note 5 Pro या फिर किसी भी Redmi के फ़ोन पर यदि आपका फिंगरप्रिंट सेंसर काम नहीं करते तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे फिक्स कर सकते हैं। आज के इस वीडियो पे मैं आपको यहाँ पे दोस्तों कंप्लीट सॉल्यूशन बताने वाला हूँ, ठीक है। तो दोस्तों यदि आपका फिंगरप्रिंट सेंसर यहाँ पे काम करना बंद कर दिया है तो यहाँ पे दोस्तों ये प्रॉब्लम आपको क्यों आ रहा है और आप इसको कैसे करके फिक्स कर सकते हैं, आज के इस वीडियो पे दोस्तों मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। यदि आप जानना चाहते हैं दोस्तों आपको यहाँ पे ये प्रॉब्लम क्यों आई है आपके फ़ोन पे, ठीक है, तो इसके लिए आपको यहाँ पे क्या करना है आप दोस्तों, आपको सबसे पहले तो इस वीडियो को शुरू से लेके अंत तक यहाँ पे देख लेना है। उसके बाद जाके दोस्तों आप अपने प्रॉब्लम को यहाँ पे फिक्स कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने हमारा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को ज़रूर दबाइएगा। और दोस्तों यदि आपने और दोस्तों यदि आप यहाँ पे ऑनलाइन से पैसा भी कमाना चाहते हैं तो आप हमारा वीडियो डिस्क्रिप्शन पे जाके लिंक चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। तो आप ये दोस्तों आप यदि चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे आइए वीडियो को हम जो है शुरू कर लेते हैं। तो सबसे पहले तो दोस्तों यदि आपका यहाँ पे फिंगरप्रिंट सेंसर जो है वो काम नहीं कर रहे, ठीक है, तो आपको यहाँ पे दोस्तों क्या प्रॉब्लम हो जाता है कि आपका यहाँ पे फिंगरप्रिंट का जो सेंसर होते हैं उसमें दोस्तों आप काफ़ी सारा यहाँ पे टच कर देने के बाद दोस्तों ऐसा प्रॉब्लम सामने आता है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों मेरा फ़ोन पे भी ऐसा प्रॉब्लम आया था। यहाँ पे दोस्तों फिंगरप्रिंट सेंसर तब काम नहीं करते जब आप यहाँ पे दोस्तों बहुत सारा रॉन्ग टच कर देते, ठीक है। तो उसी वजह से दोस्तों यहाँ पे कभी कभार आपका फिंगरप्रिंट जो है आपका यहाँ पे फिंगरप्रिंट को रिकॉग्नाइज नहीं कर पाते, तभी दोस्तों यहाँ पे प्रॉब्लम आ जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों आपका फिंगरप्रिंट काम नहीं करते, तो उसमें दोस्तों आप क्या कर सकते हैं, आप फिंगरप्रिंट सेंसर को दोस्तों यहाँ पे अच्छे से साफ़ कीजिए, ठीक है। साफ़ करने के बाद दोस्तों आपने हाथ को भी दोस्तों यहाँ पे आप साफ़ करके आप जो है टच कीजिए, आपका यहाँ पे सेंसर काम कर जाएगा। तो आप ये सबसे पहले कर सकते हैं, ठीक है। यदि आपका जो है यहाँ पे दोस्तों हार्डवेयर या तो फिर सॉफ्टवेयर में ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं है तो फिर दोस्तों इससे आपका काम हो जाएगा, ठीक है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे मान लीजिए आपने अभी तक अपना सॉफ्टवेयर को अपडेट नहीं किया है तो अभी दोस्तों यहाँ पे प्रॉब्लम आ जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है दोस्तों, यदि आपका यहाँ पे फिंगरप्रिंट सेंसर काम नहीं कर रहे अच्छे से, आपको सिंपली सेटिंग पे जाना है और सॉफ्टवेयर को भी अपडेट कर देना है। तो सॉफ्टवेयर वगैरह दोस्तों यहाँ पे अपडेट करने के बाद आपका प्रॉब्लम ज़रूर फिक्स होगा। और दोस्तों मान लीजिए बाय एनी चांस आपका प्रॉब्लम यहाँ पे दोस्तों रिस्टार्ट क्लियर और यहाँ पे दोस्तों आप जो है सॉफ्टवेयर वगैरह सब अपडेट करके देख चुका है, फिर भी आपका प्रॉब्लम यहाँ पे फिक्स नहीं होते, तो फिर दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे दोस्तों आपको सिंपली टेक्नीशियन के पास जाके चेक करना होगा, ठीक है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आपका जो सेंसर है उसमें दोस्तों हार्डवेयर का प्रॉब्लम हो सकते हैं, तो उसी वजह से दोस्तों यहाँ पे अच्छे से आपका सेंसर काम नहीं कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों यदि हार्डवेयर का प्रॉब्लम है तब तो फिर दोस्तों आपका जो टेक्नीशियन है वही दोस्तों फिक्स करके दे सकते हैं आपके प्रॉब्लम को, ठीक है। तो दोस्तों यदि आपको भी ऐसा कोई प्रॉब्लम है तो आप पहले तो सॉल्यूशन जो मैंने आपको बताया उसको आप यहाँ पे ध्यान पे रख के आप ट्राई कीजिए। उसके बाद दोस्तों यदि इससे आपका प्रॉब्लम फिक्स नहीं होता है तो फिर दोस्तों आप टेक्नीशियन के पास जाके अपने प्रॉब्लम को फिक्स करवाइए, तो उसके बाद जाके दोस्तों आपका प्रॉब्लम यहाँ पे फिक्स हो जाएगा। तो आज के वीडियो में दोस्तों बस इतना ही। Thanks for watching.